नमस्कार, मैं diksha pandey उपस्थित हूँ आप सभी के बीच दोपहर की कुछ खास खबर लेकर। तो खबर की शुरुआत करते हैं यूपी के बदायूं जिले से, जहां भाजपा विधायक ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बता दें कि यूपी के बदायूं जिले के बिसौली विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित भाजपा विधायक कुशाग्र सागर ने अपने व प्रदेश सरकार के 4 से 5 साल पूरे होने पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपने व प्रदेश सरकार के द्वारा किए गए कार्यों का वर्णन कराया। भाजपा विधायक कुशाग्र सागर ने अपनी निधि से कराए गए कार्यों का वर्णन करते हुए कहा कि मैंने अपने विधानसभा क्षेत्र में करीब 33 इंडिया मार्का हैंडपंप लगवाए और करीब 36 गांव में विधायक निधि से सीसी रोड का निर्माण कराया है। अपने विधानसभा क्षेत्र के गांव बगरेन में एक क्रिकेट स्टेडियम का प्रस्ताव शासन को भेजा। वहीं बरसों पुराना मंदिर का जीर्णोद्धार कराया है। विधायक कुशाग्र सागर ने अपने निधि के द्वारा गरीब तबके के लोगों का इलाज भी कराया। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के 4.5 साल शासन कर चुकी है। करीब 6 महीने विधानसभा चुनाव में अभी बाकी है। विधायक कुशाग्र सागर ने अपने द्वारा कराए गए सभी कार्यों का मीडिया के सामने वर्णन किया और अपने कार्यकर्ताओं से आग्रह किया है कि वह घर घर जाकर सरकार की योजनाओं का वर्णन करें, जिससे हर व्यक्ति को सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाभ मिल सके और आने वाले चुनाव में दोबारा से उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार बने। देखिए बिसौली से विशाल कुमार की रिपोर्ट।
उस रोड का भी हम लोग चौड़ीकरण करवा रहे हैं। कुछ काम प्रस्तावित हैं, मैं लगातार उन पर लगा हुआ हूँ, माननीय मुख्यमंत्री जी से और सब लोगों से मिलने का प्रयास कर रहा हूँ। ऐसे कुछ कामों में सबसे महत्वपूर्ण बिसौली का बाईपास है, जिसका एस्टीमेट बन करके भी तैयार हो गया है और हो सकता है माननीय मुख्यमंत्री जी जल्दी जल्दी ही इसकी भी घोषणा करके और ये तोहफा हमारी बिसौली विधानसभा को देंगे। 134 करोड़ का इसका एस्टीमेट बन करके तैयार हुआ है पीडब्ल्यूडी विभाग द्वारा। उसके बाद एक अग्निशमन केंद्र के लिए भी जगह हम लोगों ने देख ली है, रानेट चौराहे पे उसके लिए जगह निश्चित की गई है, इसका भी हम लोग मांग कर रहे हैं। देखिए जल्दी से जल्दी इसमें भी काम शुरू होगा। बालिका इंटर कॉलेज बगरैन में और राजकीय डिग्री कॉलेज आसफपुर में भी मेरे द्वारा मांग की गई है। अब देखिए कोविड के समय पे हम लोगों को सबको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा था और आगे इन परेशानियों को ना हम लोगों को सामना करना पड़े तो कोविड से लड़ाई लड़ने के लिए हम लोगों को, माने कोई ऐसा पेशेंट हो जाता था जिसको अगर ज़रूरत पड़ती थी तो उसको बाहर भागना पड़ता था, लेकिन अब अगर कोई ऐसी दिक्कत, पहले तो मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा ऐसी कोई दिक्कत ना हो, लेकिन अगर कोई होती है तो आसफपुर हम लोगों ने अस्पताल को कोविड केयर सेंटर के रूप में उसको बनवाने का काम किया है, जिसमें 30 बेड विद ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर रहेंगे। अगर कोई ऐसा इमरजेंसी का केस आ जाता है तो ऑक्सीजन की भी कमी उसको नहीं रहेगी। और उसी अस्पताल में 2 ICU bed की भी हम लोगों ने विद ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के साथ हम लोगों ने रखवाने का काम किया है। तो ये इन 4.5 वर्षों में बिसौली विधानसभा का मैंने आप लोगों को अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाया है। पूरी डिटेल आपको चाहिए तो मेरे से ले सकते हैं, कितना काम कहाँ से कहाँ तक का, कौन सी रोड बनी, जो मैंने रोडें गिनवाई हैं। उसके अलावा ऑफ रिकॉर्ड हम लोग बात करेंगे कि मैंने इन 4.5 सालों में क्या अपने लिए किया, क्या आप लोगों के लिए किया। मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ ये बात बोल सकता हूँ, आप लोग जांच इसकी करा लें। 4.5 वर्षों में मैंने कभी भी किसी का बुरा करने का प्रयास नहीं किया, अपनी विधानसभा को आगे बढ़ाने का काम किया है। मेरे चुनाव लड़ने से पहले जो मेरे पास संपत्ति थी आज भी उतनी ही है। मैंने सिर्फ अपनी जो सैलरी मिलती है उस सैलरी से एक गाड़ी खरीदी है, उसका भी आप डिटेल मांगेंगे तो मैं आप लोगों को देने को तैयार हूँ। उसके अलावा मैंने कहीं से ना मेरी कोई माने ज़मीन में बढ़ोतरी हुई या फिर मैंने कोई और बिजनेस स्थापित कर ली, ऐसा कुछ नहीं है। चुनाव लड़ने से पहले जो मेरा था वो इस समय भी है, आप लोग इसकी भी जांच कर सकते हैं। तो ये सब 4.5 वर्षों हैं वो बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। केशव जी अगर मौर्यों का चेहरा बनकर के आए हैं तो स्वामी प्रसाद मौर्य जी भी मौर्यों का चेहरा बनकर के प्रदेश में अच्छा नाम, मौर्यों को आगे ले जाने, मौर्य समाज को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं। तो इसमें किसी के कहने पर हम लोगों को नहीं जाना है। हम लोग सब जानते हैं, माने पूरे प्रदेश जानता है कि कौन सी सरकार अच्छा काम कर रही है और किसको हम लोगों को आगे लेकर के जाना है।
विधायक जी, 2 साल से बहुत कोरोना समय चल रहा है, शिक्षा का बहुत बुरा हाल है।
2.75 साल से सर।
2.75 साल से 2 साल से ज़्यादा है, शिक्षा का बहुत बुरा हाल है, खासकर प्राइवेट शिक्षकों का और प्राइवेट स्कूलों का। आपके अभी जो चुनाव हुआ था एमएलसी का, माननीय ढिल्लों जी ने ये कह के वोट लिए थे कि हम वित्तहीन शिक्षकों को कुछ ना कुछ देंगे, उन्होंने फार्म भी भरवाए। तो आपको प्राइवेट शिक्षकों को, प्राइवेट स्कूलों को आपकी सरकार ने 4.5 साल में क्या किया?
देखिए, प्राइवेट स्कूलों के लिए मैं अभी कह नहीं सकता, मेरे पास भी कई सम्मानित शिक्षकगण आए थे। अभी मैंने थोड़े दिन पहले भी शिक्षक सम्मान समारोह एक रखा था, तो उसमें सम्मानित शिक्षक हमारे क्षेत्र के आए थे, उन लोगों ने भी ये मांग रखी। मैं जो उचित माध्यम है उनकी मांगों को वहाँ तक पहुँचाने का काम मैंने किया है, है ना। तो हो सकता है माने मुख्यमंत्री जी के द्वारा इनके विषय में भी ज़रूर कुछ ना कुछ सोचा जाएगा।
विधायक जी, सरकार के साथ सरकार बनी, गड्ढा मुक्त सड़कों की बात की गई।
सर सर सर
बदायूं बिसौली मार्ग पर ही आपकी विधानसभा में बसई से नौली हरनाथपुर तक एक मार्ग जाता है, करीब 5 किलोमीटर का, वो आज भी गड्ढों में तब्दील है। क्या कहेंगे?
मेरे पास उसका डिटेल है, वो अभी प्रस्ताव में पड़ा हुआ है, थोड़े ही दिनों में उसका काम शुरू होने वाला है।
और आपने अब तक
टेंडर मेरे ख्याल से उसमें निकल चुके हैं।
एक बाईजी मंदिर पड़ता है दतोई रोड पर।
विधायक जी, सरकार के 4.5 साल पूरे हो चुके हैं और आपके भी 4.5 साल जो है पूरे हो चुके हैं। अब 6 महीने बचे हैं, तो इन 6 महीनों में कितना प्रयास रहेगा कि क्षेत्र का जो है विकास ज़्यादा से ज़्यादा हो?
जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं प्रयास कर सकता हूँ अपने क्षेत्र के लिए, मैं वो करने का पूरी कोशिश करूँगा। मैं माने मेहनत से मैं पीछे नहीं हट सकता। मेरा काम प्रयास करने का है, वो मैंने इन 4.5 वर्षों में, हाँ हम कोरोना का समय अगर निकाल दें उसमें मैं समझ सकता हूँ कि सभी को कुछ ना कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा, उसमें हम लोग बहुत ज़्यादा विकास कार्यों को आगे ले जाने का काम नहीं कर पाए, लेकिन अब जो समय बचा है हम उसका माने सदुपयोग करते हुए हम लोग उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
सर मेरा एक क्वेश्चन है, जब 4.5 साल में आप कुछ नहीं कर पाए तो सर 6 महीने में क्या करेंगे?
सर अब इसका कैसे जवाब देते हैं आप लोग, इसका कैसे जवाब देते हैं सर?
नहीं तो वही तो सर, जनता तो पूछ ही रही है ना सर, जब 4.5 साल में सर आपने कुछ नहीं किया तो 6 महीने में क्या कर पाएंगे सर आप?
जो देखिए करने वाले को एक महीना भी बहुत होता है, ना करने वाले को 5 साल भी नहीं ना।
नहीं तो सर 4.5 साल और कहाँ 6 महीने सर।
कुछ भी सही, अब आप कह रहे हैं तो मैंने इसीलिए आपको जवाब दे दिया, करने वाले के लिए एक महीना भी बहुत होता है।
अगली खबर है यूपी के प्रयागराज जिले से, जहां भागवत कथा का हुआ समापन। बता दें कि यूपी के प्रयागराज जिले के हंडिया क्षेत्र के सैदाबाद विकासखंड के ग्राम सभा खपटिहा में वरिष्ठ भाजपा नेता विद्याकांत सावरीलाल तिवारी ने आवास पर चल रहे श्रीमद् भागवत कथा कार्यक्रम का समापन किया गया। कथा समाप्ति पर विधि विधान के साथ हवन पूजन किया गया। तत्पश्चात प्रसाद का भी वितरण कराया गया, जहां पर भक्तों ने जमकर प्रसाद का आनंद लिया। स्वामी हरिहरानंद जी महाराज द्वारा भक्तों को मनोहारी कथा का प्रवचन सुनाया गया। कथा सुनकर भक्तगण भाव विभोर उठे। वहीं पर आयोजक विद्याकांत सावरीलाल तिवारी ने सभी भक्तों के प्रति आभार जताया। वहीं पर चंदौहा से आए प्रभाकर शुक्ला ने उद्बोधन एवं भजन गाकर भक्तों को भाव विभोर कर दिया। देखिए हंडिया से प्रदीप मिश्रा की ये रिपोर्ट।
प्रसाद का वितरण करने से लाभ क्या होता है?
अरे भाई साहब, ये तो सामाजिक दर्शन है।
जी।
कोई अतिथि हमारे पास 70 किलोमीटर, 80 किलोमीटर, 100 किलोमीटर से कथा सुनने आया है, तो मैं जब कथा करा रहा हूँ, हमारा परम कर्तव्य होता है कि कथा के बाद प्रसाद का वितरण जरूर होना चाहिए और जनता के बीच में जाना चाहिए, जिससे जनता को ये संदेशा मिले।
जी।
भगवान के प्रसाद को पा करके जनता तृप्त होती है और पब्लिक के मन में एक भावना आती है कि मैं भगवान का प्रसाद खा के जा रहा हूँ, परमात्मा हमारा भला करेगा।
कथा भागवत कथा कराने का उद्देश्य आपका क्या था?
सर्वे जना सुखिनः भवन्तु, सर्वे सन्तु निरामयाः। हमारी भावना ऐसी बने कि समाज के अंदर में जितनी।
अगली खबर है राजस्थान के झालावाड़ जिले से, जहां गौपुत्र सेना द्वारा घायल गौ माता का उपचार। बता दें कि राजस्थान के झालावाड़ जिले में सूचना मिली कि कोटा रोड देवरी घटा के वहां एक गौ माता का एक्सीडेंट हो गया है। गौपुत्र सेना तुरंत रवाना हुई और दुर्घटना स्थल पर पहुंचे तो पता लगा कि एक्सीडेंट इतना भयंकर था जिसमें गौ माता के दो पांव पूरी तरह टूट गए और मुंह का जबड़ा फट गया है। चोट गहरी होने के कारण पूरे रोड पर खून ही खून हो गया। गौ माता बहुत ज्यादा घायल हो चुकी थी। गौपुत्रों सेना अध्यक्ष झालावाड़ विनीत पोरवाल ने बताया कि गौपुत्रों ने अति शीघ्र गौरथ की सहायता से विकलांग गौशाला झालावाड़ लेकर आए और प्राथमिक उपचार करके इलाज चालू किया गया। ये थी झालावाड़ से महावीर नागर की रिपोर्ट। अब वक्त हो चुका है एक छोटी सी ब्रेक का, तो बने रहिए ऐसे ही, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित। आपका हमसे ये जो रिश्ता है सोने जैसा सच्चा है। चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित। सुरक्षा होगी अब हर घड़ी, ये वादा आपसे हमारा है। चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित। तो आपका यहाँ स्वागत है पहले से और भी ज्यादा। चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित। हमारे काम की ये नई रीत, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित, चेतमणि ज्वेलर्स सबसे सुरक्षित।
सतर्कता हो हमारे हाथ, चेतमणि ज्वेलर्स हमेशा आपके साथ। हमारे दुर्गा कुंड, अर्ली बाजार और मुगल सराय शोरूम्स पे आपका स्वागत है।
ब्रेक के बाद फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। तो आगे बढ़ते हैं अब खबरों की तरफ। खबर है यूपी के कानपुर देहात से, जहां बेटे की हत्या के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। बता दें कि यूपी के कानपुर देहात ब्लॉक में सरवनखेड़ा के ग्राम सराय के निवासी राघवेंद्र सिंह सेंगर की कार से कुचलकर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद से राघवेंद्र के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। परिवार में इकलौता वारिस था राघवेंद्र की मां सरकार से राघवेंद्र के हत्यारे विषय की फांसी की मांग कर रहे हैं और अपनी और अपनी बेटियों और अपनी सासू मां की सुरक्षा की मांग कर रहे हैं। अगर सरकार से उचित न्याय न मिला तो आत्महत्या करने की बात कही है। देखिए संजय कश्यप की ये रिपोर्ट।
अब ये हम क्या बताएं, उस माँ के दिल से खुद पूछो जिसकी आंखों से एक लाल चला जाता है, उसके माँ के दिल में क्या गुजरती है, कोई कहने वाली बात नहीं है। हम क्या करें, दुश्मनी किसी से नहीं थी, बेकसूर मेरा बेटा मारा गया। शिवम इधर का दुआरी का लड़का लिवा के गया था शाम 5 बजे। मेरा बेटा सो रहा था घर में, कह रहा था मैं भोज खाने के लिए लिवाए जा रहा हूँ, घर से लिवा के गया और आधा घंटे बाद उसकी अचानक बस पीछे से आ गया सबसे, उसके ऊपर से 3 बार उसने गाड़ी चढ़ाई है।
क्या आपकी कोई दुश्मनी थी?
किसी से उसकी कोई दुश्मनी नहीं थी। पूरे क्षेत्र में उसका पता कर लीजिए, कितना बेहतर लड़का था पढ़ने लिखने में, केवल वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान देता था और कहीं नहीं जाता था, ना किसी की सोसाइटी थी।
तो अब आप क्या चाहते हैं, सरकार से आप क्या चाहते हैं?
सरकार से मेरा आखिरी बस यही मिला, जिस तरह से मेरे बेटे की हत्या की गई है, आज मेरी आत्मा तड़प रही है, मेरी आंखों में आंसू नहीं है, सूख चुके हैं, केवल खून दिख रहा है, खून। जिस तरह से मेरे बेटे का खून किया गया है, अगर उसी तरह से उस घर का दीपक नहीं बुझा तो मैं अपनी दोनों बेटियों की और अपनी आत्महत्या कर लूंगी। मैं किसके सहारे जीऊँ? एक ही मेरा बेटा था, 3 साल पहले मेरे पति का देहांत हो गया था, आज एक ही आंखों का तारा था, उसको भी छीन लिया गया। अब उस माँ के दिल से पूछो कि क्या गुजर रही है, कैसे मैं दोनों बच्चियों का भरण पोषण करूंगी, कैसे इनकी पढ़ाई करूंगी, कैसे इनकी शादी, कौन मेरा बच्चा है? मेरे परिवार में तो कोई भी नहीं है सगा संबंधी, ना उसका कोई चाचा है, ना भाई है, कोई भी नहीं बचा है। मैं बेसहाय हूँ, असहाय हूँ, इस समय अकेले हूँ बिल्कुल, मुझे कुछ नहीं दिख रहा, केवल उसे सरकार से मुझे फांसी चाहिए, फांसी।
और कोई अधिकारी आया अभी तक यहाँ?
अभी तक कोई नहीं आया, केवल थाने से आते रहे हैं, उनको भी घोष दे दी गई, वो भी कि उन्हीं की तरफ बोलते हैं। आज सरकार खुद दौलत में बिकी हुई है, गरीबी को कोई नहीं सुनता है, बस जहाँ पैसे होते हैं उधर पैसे, इंसान की कीमत पैसों से तौली जाती है, पैसों से जहाँ पैसा हो जाता है वहाँ इंसान बिक जाता है, न कोई इंसाफ करता है न कुछ करता है, गरीबों की कहीं सुनाई नहीं होती है। अब हम बेसहारा, हम लोगों की कौन सुनेगा?
अगली खबर है यूपी के बस्ती जिले से, जहां दलित बस्ती के 23 घर हुए जलमग्न। बता दें कि बस्ती जिले के कप्तानगंज ब्लॉक के ग्राम पंचायत हरिपालपुर के ग्राम प्रधान हरिश्चंद्र चौधरी ने बताया कि सामुदायिक शौचालय, प्राथमिक विद्यालय सहित अन्य कई कार्य पड़ा है अधूरा, जिसे करना है। पूरा गांव से सटा है नदी का बंधा, जिस पर हो रहा है बंधे का कार्य। जेसीबी चलने के कारण टूट गई है गांव की 3 सड़कें। बरसात के बाद कराएंगे नवीनीकरण। बारिश के पहले बनवा चुके हैं 600 मीटर की सड़क। ग्रामीणों ने बताया कि ग्राम सभा सवई पर्सन के राजस्व ग्राम के प्रधान ने ग्राम सभा की जमीन का कर दिया था पट्टा, जिसमें एक पुल का निर्माण था, जिससे गांव का पानी निकल जाता था गांव के बाहर। अब उस पुल को तोड़कर बना लिया गया है मकान, जिसके कारण 23 घरों में घुस चुका है 3 फीट से अधिक बरसात का पानी। देखिए बस्ती से दिलीप कुमार पांडे की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं?
ब्रजेश, हरिपालपुर ग्राम पंचायत।
ये जो जल जमाव देख रहा हूँ, ये जो तस्वीरें नज़र आ रही हैं जल जमाव की, पूरा पानी भरा हुआ गांव में और हमको लगता है 20-25 घर भी हैं और रास्ता गया हुआ है, पिच रोड गया हुआ है, तो रास्ता भी बाधित हो गया है।
जी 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 जी।
ऐसा क्यों हुआ?
यहाँ पे एक पुलिया लगी थी, इसको लोगों द्वारा पाट लिया गया, उसके सामने घर बना लिया गया, जिससे पानी निकलने की जगह नहीं है।
पुलिया द्वारा पानी निकल जाता था
हाँ, पुलिया द्वारा पहले पानी निकल जाता था जो
और पुलिया को पाट लेने के बाद पानी निकल नहीं पा रहा है, इस नाते जल जमाव हो रहा है।
हाँ, नहीं, जल जमा हो रहा है, आने जाने में बहुत दिक्कत होती है।
वो कौन से बगल से कौन, बगल वाली कौन सी ग्राम?
बगल सवई परसन ग्राम पंचायत है बगल में, उन लोगों के द्वारा जो है कब्जा किया गया वहाँ पे।
अच्छा जी।
अच्छा जी, सवई परसा के लोग उसको अतिक्रमण करके पाट लिए पुलिया तोड़ के।
हाँ हाँ, सवई परसन।
जी, आपका क्या नाम है?
चंद्रेश कुमार।
चंद्रेश कुमार।
जी
ये जो जल जमाव नजर आ रहे हैं, ये स्पष्ट है कि वो प्रधान द्वारा, जो वो प्रधान है वहाँ के, क्या नाम, कहाँ के प्रधान,
जी।
राम नारायण।
राम नारायण यादव।
राम नारायण यादव, उन्होंने पाट लिया इस नाते से जल।
जी, वो पट्टा कर दिया, ग्राम समाज की जमीन थी उसको पट्टा कर दिया, जिससे वहाँ पे लोगों ने घर बनवा लिया।
जी,
अब पानी वहीं से जाता था पहले, अब पुलिया थी, पुलिया के सामने घर बनाने की वजह से अब पानी अवरुद्ध हो गया जाने में।
लगभग कितने घर इसमें डूबे हुए हैं जल जमाव में?
शायद 15 से 20 हो सकते हैं।
अच्छा, कुछ लोगों के घर गिरे हुए हैं।
हाँ, 2 लोगों के घर गिरे हुए हैं।
अच्छा, PWD वगैरह में आप लोगों ने शिकायत किया था क्या उसके लिए?
नहीं, जो हमारे ग्राम हरपालपुर ग्राम पंचायत के प्रधान है वो गए थे PWD में इसको, इस बात को लेके, तो उन्होंने मरम्मत कराने के लिए बोला पुलिया जो टूटी हुई है।
आपका क्या नाम है?
पतिराम चौधरी। पतिराम चौधरी।
आप बताएं चौधरी साहब, ये कौन सा ग्राम सभा है जहां पानी का जल जमाव हुआ है? ये कौन सा ग्राम सभा है?
सड़क के दक्षिण जो है हरपालपुर ग्राम सभा है और उधर सड़क के उत्तर सभी परसन।
हाँ हाँ। और ये पुलिया को तोड़ करके किसने पाट लिया?
प्रधान के आदमी प्रधान राम नारायण यादव सब मठिया गोसाई
कौन प्रधान, कहाँ के हैं ये?
सभी पर्सन के प्रधान
मैंने सभी प्रखंड के प्रधान है, ग्राम सभा वही है।
अच्छा, उन्होंने पुलिया को तोड़ दिया और पाट लिया और मकान बना लिए, और इसी
हाँ, बनवा दिए।
अरे
नाते से ये जल जमाव हो रहा है।
हाँ
उनके गांव के लोग
तो नहीं होते।
मैंने उनके,
उन्होंने उस ज़मीन को किसी को पट्टा किया है क्या वो?
हाँ, पट्टा वो प्रधान ने किया है।
अच्छा, तो पट्टे जो जिसको पट्टा किया उन लोगों ने उस ज़मीन को पाट लिया।
हाँ, पाट लिया।
ठीक।